Hi welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व करते हैं और क्वेश्चन नंबर फाइव बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कह रहा है find the largest number of two digits. हमें बताना है largest number of two digits which is a perfect square. Okay, तो ध्यान दीजिए, हम इसको सॉल्व करेंगे दो मेथड से और पहला मेथड है by inspection method. By inspection by inspection method. Okay, तो इंस्पेक्शन मीन्स क्या करते हैं कि इसमें इंस्पेक्ट करते हैं, सोच करके निकाल लेते हैं। जैसे इसका डेफिनेशन क्या कहता है, Perfect Square का डेफिनेशन क्या कहता है, ये कहता है कि दो इक्वल नंबर्स का प्रोडक्ट, दो इक्वल फैक्टर्स का प्रोडक्ट जो आता है वो एक Perfect Square होता है। मतलब यदि मैं, ध्यान रखिए यहाँ पे, यदि मैं सेवन सेवन को मल्टीप्लाई करूँ तो क्या आएगा। अच्छा रुकिए, मैं स्टार्ट करता हूँ ऊपर से, ऊपर से नीचे की तरफ। ओके, यदि मैं स्टार्ट करूँ ट्वेल्व से, ट्वेल्व और ट्वेल्व को यदि मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या आना चाहिए, जो भी नंबर आएगा वन फोर्टी फोर आएगा और वन फोर्टी फोर जो है वो Perfect Square होगा, है कि नहीं। तो ये तो थ्री डिजिट का नंबर है, यदि मैं उससे कम कर दूँ तब इलेवन इंटू इलेवन, देखिए मैं इलेवन इलेवन ही क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये दोनों इक्वल फैक्टर्स हैं। हमें क्या करना है, Perfect Square निकालना है ना, तो हमें ऐसे फैक्टर्स लेने हैं जो इक्वल हों, इक्वल फैक्टर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इलेवन इंटू इलेवन क्या आएगा, वन ट्वेंटी वन, लेकिन ये भी थ्री डिजिट का नंबर है, हमें लेना है टू डिजिट का नंबर। तो क्या करिए, अब घटाइए फिर से और, तो टेन कर लीजिए, टेन इंटू टेन, तो ये भी दोनों इक्वल फैक्टर्स हैं, तो टेन इंटू टेन कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। अभी भी ये थ्री डिजिट का नंबर है, तो इसका मतलब कि जस्ट अब घटाएंगे ना, अब यदि इसके नीचे वाला नंबर कोई भी लेंगे तो ये एग्जैक्टली उतना आ जाएगा, मतलब कि टू डिजिट नंबर का कोई ऐसा आएगा जो कि Perfect Square होगा। तो नाइन नाइन ये दोनों इक्वल फैक्टर्स हैं और दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन नाइन जाए एट्टी वन, तो eighty one is the perfect square which is of two digit number. This is your answer. और कोई नंबर ही नहीं है, मतलब टू डिजिट का लार्जेस्ट नंबर एट्टी वन ही है और एट्टी वन और हंड्रेड के बीच में और कोई नंबर नहीं है जो Perfect Square होता है। ओके, तो ये है इंस्पेक्शन मेथड। और दूसरा मेथड है बाई लॉन्ग डिवीजन मेथड। तो यदि आप लॉन्ग डिवीजन नहीं जानते तो थोड़ी सी परेशानी हो जाएगी आपको। बाई लॉन्ग डिवीजन मेथड यदि आप थोड़ा सा जानते होंगे, पढ़े होंगे तो आपको समझ में आ जाएगा बिल्कुल। चलिए तो देख लेते हैं। तो अब यहाँ पर हम देखेंगे लॉन्ग डिवीजन मेथड में क्या है कि इसमें आपको इंस्पेक्ट नहीं करना है, आपको बस देखना है कि what is the largest number of two digits. बस ये सोचिए, what is the largest number of two digits. तो ये लिख लेते हैं, यहाँ लिख लेंगे लार्जेस्ट number of two digits is ninety nine, isn't it? Ninety nine is the largest number of two digits. तो अब क्या करेंगे कि 99 को हम सोचो, पहले मान लेते हैं कि 99 is the perfect square, लेकिन 99 है नहीं। तो मान लीजिए यदि 99 perfect square होता तो हम क्या करते, इसका निकालते perfect square ऐसे करके डिवीजन, लॉन्ग डिवीजन मेथड से। तो हम कैसे करते हैं, तो हम पेयर बनाते left hand right hand side से, तो ये पेयर एक बन गया, एक ही बनेगा। और हम देखेंगे यदि ये perfect square होगा तो इसका रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा, है होगा कि नहीं? यदि रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो this is not a perfect square. चलिए चेक करते हैं। तो अब यहाँ पर, यहाँ पर वही नंबर रखेंगे और उसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। ये तरीका होता है लॉन्ग डिवीजन मेथड में। तो हम यहाँ पर किस नंबर से ले जाएंगे, या तो उसे छोटा या उसके बराबर, यही करेंगे। तो हम ले जाएंगे, मान लीजिए सेवन से ले जाते हैं, तो सेवन सेवन जा क्या होगा, फोर्टी नाइन होगा, बहुत कम आ रहा है तो हम सेवन से बढ़ा देते हैं, एट कर देते हैं, एट एट जा, एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर भी बहुत नाइन्टी नाइन से बहुत कम है, तो एट से भी नहीं हो पाएगा, नाइन से करिए, नाइन नाइन जा चला जाएगा, नाइन नाइन जा एट्टी वन, तो जो भी आएगा इसके नीचे लिखिए एट्टी वन, ठीक है। और ये बीच में जो एक लाइन है उसको हम मिटा देते हैं, ये डिस्टर्ब कर रही है, ओके, तो ये मिट गई, ओके नाउ ओके, अब एट्टी वन हो गया। अब यहाँ पर नाइन बार गया है तो नाइन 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 लिखिए और यहाँ माइनस करिए। तो अब यहाँ पर नाइन में से, यहाँ से इस नाइन में से वन माइनस करेंगे कितना आएगा, वन आएगा, सॉरी एट आएगा, एट आएगा, ओके। और इस नाइन में से एट माइनस करेंगे वन आएगा, ओके। तो रिमाइंडर तो एटीन आ रहा है। अब एटीन के आगे अब इसको अब मतलब एटीन में डिवाइड हो ही नहीं पाएगा, क्योंकि अब यहाँ पर क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं यहाँ पे, तो नाइन नाइन कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। और इसके पास में एक नंबर लेंगे और यहाँ पर नंबर लेकर के मल्टीप्लाई करके इसके नीचे लिखेंगे एटीन के नीचे। तो हम यहाँ पर कुछ भी लेंगे, यहाँ पर एटीन के आगे यहाँ पर क्या लेंगे, वन लेंगे एटलीस्ट कम से कम, तो वन लेंगे तब भी तो ये ज़्यादा हो जाएगा एटीन से ना, मान कि वन एट्टी वन आ जाएगा ये, तो ज़्यादा आ गया, मतलब कि अब जा नहीं सकता, मतलब कि एटीन इज़ द रिमाइंडर, कहने का मतलब ये है। ओके, अब हमें मिल गया एटीन रिमाइंडर, अब हम मिटा देते हैं इसको। Okay, eighteen is the remainder. अब एटीन यदि रिमाइंडर है, रिमाइंडर मिल रहा है, इसका मतलब कि ninety nine is not a perfect square. तो 99 perfect square होता यदि, यही समझना है, 18 जो रिमाइंडर है वो उसमें से घटा दे 99 में से, यदि रिमाइंडर को घटा दें 99 में से तो जो नंबर मिलेगी वो perfect square जरूर होगा। तो क्या करेंगे, 99 में से माइनस कर लेंगे 18, तो क्या मिलेगा, देखिए इस 9 में से घटाइए 8 मिलेगा 1, और इस 9 में से घटाइए 1 तो 8 मिलेगा, 81। तो 81 is that number which which is a perfect square, क्योंकि हमने रिमाइंडर को घटा दिया है उसमें से, ठीक है। तो इसमें कुछ करना नहीं था, बस डायरेक्ट आपको उससे निकाल लेना था रिमाइंडर को घटा करके। तो ये 81 is the answer. 81 is that number which whose square is, sorry, which is a perfect square. Okay, तो पांचवे का दो हमने कर लिया। यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को बताइए और पढ़ते रहिए ऐसे ही सोच करके समझ करके, ताकि आपको एकदम अच्छे से सब कुछ आ जाए। Thank you so much.